hare krishna. तो मेरा नाम Gopal Patel है और मुझे आज जो टॉपिक दिया गया है उसका शीर्षक है कि about my Krishna conscious journey and how I came into Krishna consciousness. तो hare krishna, मैं JagannathPuriBace में पाँच वर्ष तक रहा हूँ और जैसे मैं कृष्णपंथी परिवार में ही मेरा जन्म हुआ था और ऐसा था कि जब मैं मुझे बचपन से थोड़ा भगवत गीता में इंटरेस्ट था। जैसे हम जब छोटे थे तो हमें बताया जाता था कि भगवत गीता के श्लोक याद करोगे तो एग्जाम में नंबर अच्छे आएंगे, तो इस तरह से हमें मतलब बताया बताया जाता था। और अगर भगवत गीता के श्लोक याद करोगे तो लोग अच्छा बोलेंगे, तो एक फेम के लिए हम लोग ये सब करते थे। तो मुझे याद है एक पास टाइम की जब मैं अपना एग्जाम रहता था, तब जब एग्जाम देने जब जाता था तो रास्ते में मैं भगवत गीता के श्लोक मतलब पूरा बोलता रहता था, मतलब कुछ कुछ ऐसे श्लोक थे जो मुझे याद थे तो मैं बोलते रहता था। तो इस तरह से मुझे इंटरेस्ट आता था इन चीज़ों में, लेकिन मुझे उसका अनुवाद कुछ पता नहीं था कि इसके पीछे का तात्पर्य क्या है, इसके पीछे का अनुवाद क्या है। तो ऐसे करते करते मुझे थोड़ा इंटरेस्ट आता था कि हाँ भगवत गीता है या भजन गाने में इंटरेस्ट आता था। तो इसी तरह मैं फिर जब भोपाल अपनी ग्रेजुएशन करने आया तो मैं फर्स्ट ईयर में हॉस्टल में रहता था। एंड हॉस्टल में ऐसा वातावरण था कि मैं अच्छे से पढ़ाई नहीं कर पाता था। और जिस तरह से अभी का जो एटमॉस्फेयर है कि स्टूडेंट्स आते हैं लेकिन कुछ ऐसे स्टूडेंट्स का उन्हें साथ मिलता है तो वो अच्छे से कोऑपरेट नहीं कर पाते उनके साथ। तो तो मैं भी यही सोचता था कि कुछ मुझे ऐसा एटमॉस्फेयर मिले जहाँ मैं अच्छे से रह सकता हूँ। मैं पढ़ाई ओरिएंटेड था तो मैंने सोचा था कि मैं पढ़ाई कर पाऊँ, ऐसी मुझे जगह मिले। और दूसरा जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट होता है कि हमें अच्छा खाना मिले। तो हम बाहर आते तो हम यही सर्च करते कि कुछ अच्छा हमें मील्स प्रोवाइड हो। तो ऐसे मतलब मैं करते करते सोचता था लेकिन कुछ हो नहीं रहा था। बट भगवान की कृपा से और जैसा कि जो महाप्रभु का मिशन है जो श्रील प्रभुपाद ने शुरू किया, उनकी कृपा से मुझे एक भक्त मिले थे कॉलेज में और उन्होंने मुझे बताया कि आप आइए बेस, हमारे यहाँ प्रोग्राम्स होते हैं। तो मुझे थोड़ा इंटरेस्ट आने लगा क्योंकि उन्होंने मुझे एक टेस्ट पेपर दिया था, उसमें मैंने कुछ अपना एग्ज़ाम के क्वेश्चंस थे कुछ ऑब्जेक्टिव टाइप, तो मैंने वो सॉल्व किए। तो उसमें कुछ चीज़ें लिखी थी, कलयुग कब स्टार्ट हुआ और भगवत गीता किसने कहा है, ये वो सब चीज़ जो बाहर भी लोगों को पता है। तो पहले से जब श्लोक याद करते थे हम लोग, जब एग्जाम के डर से करते थे, तो उसके चक्कर में थोड़ा थोड़ा इंटरेस्ट आता था। तो इस तरह से मैं मतलब फिर प्रोग्राम्स में आने लगा। और प्रोग्राम्स में आके मतलब फर्स्ट टाइम मैं रामनवमी पे आया था JagannathPuriBace.
तो आ, मेरे अंदर बहुत क्यूरियोसिटी रहती थी किसी भी चीज़ के लिए कि मैं ये लोग क्यों ऐसा कर रहे हैं, लाइक डिवोटीज जो है वो धोती कुर्ता पहनते हैं, तिलक लगाते हैं, कंठी माला पहनते हैं और शेविंग करते हैं, लाइक बियर्ड्स नहीं रखते हैं। अभी जिस तरह से बाहर का जो एटमॉस्फेयर है, लोगों को बियर्ड्स पसंद आती है, जिससे उन्हें लगता है कि हाँ एज ए वो फैशन के थ्रू, मतलब जैसे जैसे जनरेशन बढ़ रही है वैसे वैसे नया फैशन आते जा रहा है, तो लोग उसको अडाप्ट करना चाहते हैं। तो उस समय जब मैं रामनवमी पे आया था तो मैंने धर्मेंद्र कृष्ण प्रभु जी को जब देखा था तो उन्होंने पूरी रामायण इंग्लिश में कही थी। तो ऐसे में लाइक जैसे मैंने बताया कि मैं स्टडी ओरिएंटेड था, तो मैं सोचता था कि यस, मतलब एक मंक्स कैसे इंग्लिश इतना अच्छा बोल सकते हैं, एक डाउट रहता था। तो ऐसे मैं कनेक्ट हुआ, धीरे धीरे मैं प्रोग्राम्स में आता था। तो जैसे भगवान, जैसे जो एक कह सकते हैं कि गुड फॉर्चून जो होता है वो अराइजेस, गुड फॉर्चून अराइजेस। तो ऐसा हमें कभी-कभी लगता है जैसे कि हाँ हम बेस में शिफ्ट हो गए हैं तो अब तो बस सब अच्छा ही होने वाला है। आ, हम ऐसा सोचते हैं कि हम वहाँ जाएंगे तो हमारा कोई कंट्रीब्यूशन नहीं रहेगा, वहाँ के जो लोग हैं उनके उनके कंट्रीब्यूशन से हमारा कुछ अच्छा होगा। ये जनरली हम सोचते हैं। अगर कोई भी बेस में आने से पहले यही सोचता है कि वहाँ अच्छी जगह है, वहाँ जाएंगे तो हम अच्छे हो जाएंगे। तो हमें सबसे पहले हम यही सोचते हैं कि हाँ हमारा कंट्रीब्यूशन कुछ रहेगा नहीं अच्छे बनने के लिए या कुछ अच्छी हैबिट्स को अडाप्ट करने के लिए। हम ये ऐसा सोचते हैं कि हमारा कोई कंट्रीब्यूशन नहीं होना चाहिए, विदाउट कंट्रीब्यूशन हमारा एडवांसमेंट होना चाहिए। अ, ऐसे ही एक उदाहरण है कि जैसे लोग अ, अभी प्लेसमेंट्स की तैयारी कर रहे हैं बेस में और बाहर भी लोग करते हैं, तो कभी-कभी हम बहुत ज़्यादा ही मतलब पैशनेट होते हैं जॉब के प्रति, इन सब चीज़ों के प्रति, बट हमें ये पता नहीं होता है कि हाँ अगर ये जॉब के बाद मुझे बहुत सारा पैसा मिलेगा, बट ये हमें पता नहीं कि उस कंपनी में जाके हमें हैप्पीनेस मिलेगी, पर हम ऐसा नहीं सोच पाते कि विदाउट मेरे कंट्रीब्यूशन मिलेगी, हम ऐसा सोचते हैं। आप ये, हम ये भूल जाते हैं कि अरे वहां जाके कुछ कंट्रीब्यूट करना पड़ेगा तो हमें कुछ आउटपुट मिलेगा। तो ये हम सोच नहीं पाते और फिर हम वहां जाके फिर हमें पता चलता है कि विदाउट मेरे कंट्रीब्यूशन से मेरा एडवांसमेंट नहीं हो सकता। तो वैसे ही बेस लाइफ में भी होता है कि हम बेस में आते हैं और हम ऐसा सोचते हैं कि यहाँ जो डिवोटीज हैं वो अच्छा करेंगे और मैं ऑटोमेटिक अच्छा हो जाऊंगा, मुझे कुछ करना ना पड़े। तो ऐसे ही मैं भी सोचता था, मैं ऐसा सोचता था कि सब यहाँ अच्छे डिवोटीज रहते हैं, मैं इनके साथ रहूंगा तो मैं भी अच्छा हो जाऊंगा, मैं जैसा हूँ वैसे ही रहूंगा, मैं अपने आप को चेंज नहीं करूंगा और जैसा मतलब वो बोलेंगे वैसा मैं करूँगा। तो इस तरह से मैं शुरू किया था। बट डिवोटीज बहुत ज़्यादा अफेक्शनेट होते हैं, बहुत ज़्यादा केयरिंग होते हैं, बहुत ज़्यादा लव मतलब बहुत ज़्यादा प्यार देते हैं, जो आपको बाहर बहुत मुश्किल से मिलता है। बाहर फ्रेंड्स भी आपको uh, कोई प्रॉब्लम्स होगी तो उतना याद नहीं करते हैं, बट प्रॉब्लम्स आने पे आप याद करते हैं, पर डिवोटीज आपको हमेशा याद करते हैं। खासकर प्रॉब्लम्स आती है तब वो अच्छे से आपको इंस्ट्रक्शंस देते हैं, गाइडेंस देते हैं। तो इस तरह से मुझे बेस में कुछ सीनियर्स मिले जो मुझे गाइड करते थे कि इस तरह से करना चाहिए, ऐसे करना चाहिए। तो मैं फिर सोचता था हाँ हाँ ये करना चाहिए, प्रोसेस फॉलो धीरे धीरे करना चाहिए। तो मैंने सोचा था कि हाँ मैं भी अच्छे से करूँगा। बट एक अ, समय पे ऐसा होता है कि हम ऐसा सोचते हैं कि मैं अगर थोड़ा भी करूँगा ना तो ठीक ही है। मतलब हम ऐसा सोचने लगते हैं कि मैं इतना करूँगा, मैं तो बहुत कर रहा हूँ, मैं तो पढ़ाई भी कर रहा हूँ, मेरे मुझे तो पढ़ाई भी करना है, मुझे आगे जाके जॉब करना है और मेरे बहुत ज़्यादा लक्ष्य हैं, और मैं तो मूवीज़ भी देखता हूँ और मैं तो बुक्स भी पढ़ता हूँ, कुछ नॉवेल्स जो होती है, फिलोसोफर्स जो लिखते हैं। तो इस तरह से मैं भी सोचता था, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा पैशनेट था कि कोडिंग के प्रति, कि मैं बहुत अच्छे बहुत अच्छा जॉब लूंगा और ये करूँगा। hare krishna. हाँ, तो मैं ऐसा सोचता था। तो जनरली जब भी हम बेस में आते तो हम यही सोचते हैं कि हम बिना कंट्रीब्यूशन करें कैसे थोड़ा आगे बढ़ जाए और एक समय के बाद यहाँ से चले जाएं। हम यही सोचते हैं कि अरे हम भोपाल तो पढ़ने के लिए आए हैं और यहाँ थोड़ा समय व्यतीत करते हैं, हमें बस हमारा काम हो जाता है या हमारी पढ़ाई हो जाती है, वो डेजिग्नेशन हमें मिल जाता है, हमारा जॉब लग जाता है, फिर हमें तो चले जाना है यहाँ से। तो कुछ समय के लिए हम ये अपना सकते हैं, ऐसा मैं सोचता था। फिर धीरे धीरे फिर हमारी बुक रीडिंग होती थी। जैसे प्रभुपाद जो चार चीज बता बताए हैं, books are the basis, purity is the force, utility is the principle and preaching is the essence. तो उसमें प्रभुपाद ने सबसे पहले जो कहा है कि बुक्स आर द बेसिस. तो जैसे कभी-कभी डिवोटीज, जैसे मैं जैसे नया नया आया था तो मैं सोचता था कि प्रचार करना चाहिए, हमें ये सब चीज़ अच्छी मिले तो हमें भी लोगों को बांटना चाहिए। लेकिन मैं ये सब सोचता था कि विदाउट, क्योंकि मैं तो अच्छा कर नहीं पा रहा था और मैं बिना कुछ किए ही सोचता था कि मैं और अच्छा करूँगा। तो जैसे एक व्यक्ति है जो पहले से रोगी है, मान लीजिए वो एक अच्छे हॉस्पिटल में गया है और उसने अगर अपना इलाज नहीं कराया है तो वो अपना इलाज ही नहीं कराया, बस वो मार्केटिंग कर रहा है कि ये तो बहुत अच्छा हॉस्पिटल है, बहुत ही अच्छा हॉस्पिटल है, यहाँ जाना चाहिए। वो खुद ही नहीं जाता है लेकिन, और वो किसी और को वहाँ ले जा रहा है। तो इससे क्या होगा कि ये पॉसिबिलिटी है कि वो जिसको लाया है किसी और रोगी को, उसका फायदा हो जाए, लेकिन उसका खुद का फायदा कभी नहीं होगा, क्योंकि उसने ये सोच लिया कि मैं अन्य रोगियों को उस हॉस्पिटल तक पहुंचाऊंगा, अपना रोग आराम से ठीक करूंगा। क्योंकि इस तरह से हम इस तरह से हम भी सोचते हैं कि हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को भक्ति में लाए, और बट हम ये भूल जाते हैं कि आ, जैसे चैतन्य चरितामृत में आता है कि आ, आचार्य बिना करे प्रचार, कि मतलब बिना आचार किए मतलब हमें प्रचार नहीं करना चाहिए। ये हरिदास ठाकुर और सनातन गोस्वामी के बीच में एक जो सनातन गोस्वामी के बीच में एक जो कन्वर्सेशन हुआ है उसका एक प्रसंग है, जो रसानंदपुर जगन्नाथपुरी में हमें एक बार सुनाया था। तो उसमें ऐसा आता है कि मैं ऐसा सोचता था कि बिना आचार किए मुझे प्रचार करना चाहिए इस तरह से। तो मैं ये भी सोचता था, मैं कॉलेज में जाके स्टूडेंट्स को बताता था। फिर जब मुझे बेस के सीनियर्स बताते थे कि ये अच्छा तरीका नहीं है, आ, क्योंकि आप खुद ही उतना अच्छे से ट्राई नहीं कर रहे हैं, तो आपका भी मतलब जो एक जो एक लेवल है उससे आप डाउन हो जाओगे। तो मैंने फिर वो धीरे धीरे छोड़ा, और उसके बाद फिर मैं प्रयास करता था, और मेरा मॉर्निंग प्रोग्राम बहुत वीक था। मैं ऐसा सोचता था कि आ, मैं इतना अच्छा सब कर लेता हूँ, टाइम पे पहुँच जाता हूँ, तो फिर भी लेकिन आ, मैं ऐसा मतलब सोचता था कि मैं बहुत कुछ कर रहा हूँ, लेकिन रियल में मैं कुछ नहीं कर पाता था। तो ऐसे समय बीतता जा रहा था और मैं ऐसा सोच रहा था कि एक समय के बाद मैं मतलब मुझे यहाँ से चले जाना चाहिए। कभी-कभी ऐसे हमारी लाइफ में आता है कि हमें कभी कोई भक्त कुछ बोल देते हैं तो हमें बुरा लग जाता है उससे, तो हम ऐसा सोचने लगते हैं कि ये ये बेस ही बुरा है, हमें ऐसा लगने लगता है। तो हम उस व्यक्ति के कारण पूरा जो एक हम श्रील प्रभुपाद के प्रति एक वो सोचते हैं कि श्रील प्रभुपाद ने बहुत गलत काम किया ये बेस को खड़ा करके। अगर हम ऐसा सोचते हैं कि मैं बेस में नहीं रहना चाहता, तो इसका मतलब यही हुआ कि हम श्रील प्रभुपाद को एक ब्लेम कर रहे हैं कि आपने ये बहुत अच्छी चीज़ नहीं मतलब आपने बनाई है जिसमें मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, मुझे कोई प्यार नहीं कर रहा है। तो जब भी हमें हमारे अंदर ऐसा मन आता, अगर हमारे मन में आता है कि अरे नहीं मुझे तो बेस में कोई पसंद नहीं करता, मुझे तो अच्छा नहीं लग रहा है, प्रसाद टाइम पे नहीं मिल रहा है, तो ऐसे जो चीज़ें वो मेरे मन में भी आती थी कि ये सब चीज़ें हो रही हैं, आ, मतलब मुझे मतलब थोड़ा क्रेडिट नहीं मिल रहा है। कभी कभी हम क्रेडिट बहुत ज़्यादा चाहते हैं, तो ऐसा मैं भी सोचता था। तो उस समय मतलब मेरे एक सीनियर थे अभय रंजन प्रभु, जो मुझे krishna कॉन्शियसनेस में लाने में उनका एक महत्वपूर्ण योगदान है। तो वो बेस में आए थे और उन्होंने मुझे डायरेक्ट पूछा कि आपको कुछ समस्या है, जो भी आपको समस्या आप मुझे बताओ। तो मैंने उन्हें ये सब बताया। फिर प्रभु ने मुझे इतना अच्छे से बताया कि देखिए इस तरह से आप आपको जब भी ऐसा बुरा लगता है, आप किसी अच्छे डिवोटी जिनसे आपका अच्छा रिलेशन है, आप उनके पास जाके थोड़ा बातचीत कर सकते हैं। श्रील प्रभुपाद की आप बुक पढ़ सकते हैं, उससे आपको थोड़ा रियलाइजेशन आएगा कि हाँ क्यों बेस लाइफ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इस तरह से फिर मैं सोचता था कि बेस में रहना ज़रूरी है क्योंकि इससे स्पिरिचुअल और मटेरियल दोनों ग्रोथ होती है, ऐसा सोचना था, लेकिन रियल में मैं मटेरियल ही सोचता था। तो ये मुझे एक मतलब एक टीचिंग मिली थी कि जब भी हमारे मन में आए कि बेस छोड़ने का मन हो रहा है ये, तो आपकी जो भी डियर हैं, जो भी आपके सबसे लविंग है बेस में, आप उनको कॉल करिए। वो कॉल नहीं उठा रहे, अगले दिन आप उनको मैसेज कर दीजिए मुझे अच्छा नहीं लग रहा है इस तरह से, सो that हम बेस में रह पाएंगे। क्योंकि जो एक श्लोक आता है कि मनुष्याणाम सहस्रेषु कश्चित यतति सिद्धये, उसमें मतलब बताते हैं भगवान की जो हजारों मनुष्यों लाखों मनुष्यों में से कोई एक होता है जिसको सिद्धि प्राप्त होती है, लेकिन हमारे यहाँ ऐसा है कि करोड़ों स्टूडेंट्स में से कोई एक होता है जिसको बेस की प्राप्ति होती है। तो हम इस तरह से ले सकते हैं कि जो बेस में आना जो होता है वो अगर हमें एक अपॉर्चुनिटी मिली है कि हम अगर यहाँ आ गए हैं तो हमें ट्राई करना है कि हम यहाँ कंट्रीब्यूट करें, ना कि बिना कंट्रीब्यूशन के हम यहाँ से हैप्पीनेस चाहें। तो जैसे अगर कभी-कभी हमें लगता है हमें अच्छा नहीं लग रहा है या सब कुछ अच्छा नहीं लग रहा है, तो इससे हम यही सोचना चाहिए कि बेस का जो जीवन है वो तो है ही, मतलब वहां से हमें हैप्पीनेस तो मिलेगी। तो हमेशा ये सोचना चाहिए कि शायद मैं कुछ कंट्रीब्यूट नहीं कर पा रहा हूँ, that's why मुझे हैप्पीनेस नहीं मिल रही है या मुझे अच्छा नहीं लग रहा है। If I will contribute something, contribution that means कि मैं कभी प्रसाद बनाने में हेल्प कर दूँ, uh, मैं कभी ग्रुप में बुक रीडिंग सबके साथ एक बार किसी के साथ करवा दूँ, या कंट्रीब्यूशन मीन्स कि कभी टेम्पल चले जाओ, uh, वहाँ कुछ सेवा कर दे। कंट्रीब्यूशन मीन्स कि आप श्रील प्रभुपाद की बुक्स पढ़ ले, कंट्रीब्यूशन मीन्स कि आप चैंटिंग कर लें। तो बहुत सारी चीज़ें जिससे आप कंट्रीब्यूट कर सकते हो। तो जब भी अगर ऐसा लगे तो आप ऐसा सोच सकते हो कि मैं कुछ कंट्रीब्यूट नहीं कर पा रहा हूँ, that's why I am getting, that's why I am I became unhappy. तो मैं भी यही सोचता था, तो मुझे मेरे सीनियर्स ने बताया कि इस तरह से ऐसा है, तो भी मुझे रियलाइजेशन नहीं आ रहा था, अ, क्योंकि जैसे मैंने as I already told about books are the basis, जब तक आप बुक्स को, श्रील प्रभुपाद की बुक्स को ओपन नहीं करोगे तब तक आपको रियलाइजेशन नहीं आएगा। लाइक ओनली चैंटिंग से भी आपको उतना रियलाइजेशन नहीं आएगा। जैसे श्रवणम कीर्तनम विश पाद सेवनम, जो टोटल नो जो एक स्तर है भक्ति के, या 64 एस्पेक्ट्स है, तो 64 एस्पेक्ट्स में ऐसा है कि आपको श्रवण अगर, श्रवण अगर आप कर रहे हो, अगर आप कीर्तन कर रहे हो तो आपको श्रवण भी करना ही पड़ेगा। सो श्रील प्रभुपाद की बुक्स फिर मैंने धीरे धीरे पढ़ना शुरू किया। अ, मुझे ऐसे बेस में भक्त मिले थे, जैसे अ, मेरे साथ में लवकेश प्रभु थे, जिन्होंने मुझे बहुत मोटिवेट किया, और खासकर उन्होंने श्रील प्रभुपाद के बारे में मुझे अच्छे से बताया।
क्योंकि श्रील प्रभुपाद हमारे फाउंडर आचार्य हैं। जैसे कभी कभी होता है कि हम, जैसे मैं किसी एक डिवोटी से अटैच्ड हो जाता था कुछ सीनियर्स से, तो मुझे एक बार his grace Premanjan krishna प्रभु जी ने बताया कि हमें हमेशा ट्राई करना है कि श्रील प्रभुपाद को सेंटर में रखना है, श्रील प्रभुपाद से कनेक्ट होना है, क्योंकि श्रील प्रभुपाद हमारे जो संस्था है उसके फाउंडर आचार्य है। तो हम कभी भी हमारा अगर फेथ अगर फ्लिंचिंग भी होगा तो हमें नहीं हो पाएगा, बिकॉज क्योंकि आफ्टर ऑल श्रील प्रभुपाद ही कनेक्टेड है। बट किसी भक्त से हम अगर कनेक्टेड है, किसी भक्त से अगर हम ज़्यादा अटैच्ड है और आगे जाके उन भक्त से कोई प्रॉब्लम हो सके, कुछ भी हो सकता है, ये पॉसिबिलिटी नहीं है। तो हमें ट्राई करना है कि भगवान के शुद्ध भक्तों से कनेक्ट होना है। शुद्ध भक्त मीन्स श्रील प्रभुपाद, श्रील प्रभुपाद के जो शिष्य हैं, श्रील प्रभुपाद के शिष्य के जो शिष्य हैं, तो उनसे हम कनेक्ट हो सकते हैं। तो इस तरह से अगर हम उनसे कनेक्ट होंगे तो हमें जो भी प्रॉब्लम होगी तो हम उन्हें बता सकते हैं और उनका वो सॉल्यूशन अच्छा दे सकते हैं, बिकॉज वो डिसिप्लिन सक्सेशन में आते हैं। तो जो श्रील प्रभुपाद हमें उपदेश देना चाहते हैं वो श्रील प्रभुपाद के जो भक्त देंगे उनमें कोई अंतर नहीं है। तो आप इस तरह से मतलब जब आपके अंदर अन, इस तरह से आप कनेक्ट हो सकते हैं उन भक्तों से जो शुद्ध भक्त है और श्रील प्रभुपाद की शिष्य परंपरा में आते हैं। तो उसके साथ ही फिर मैं प्रचार करना हमने शुरू किया था। आ, हम लोग प्रोग्राम्स कराते थे बेस में, बट दो से तीन प्रोग्राम्स के बाद ही मतलब ऐसा लगने लगा कि अभी तो मतलब स्टूडेंट्स नहीं आ रहे हैं, क्या होगा। तो कभी-कभी हमें ऐसा लगता है कि अरे हमने इतना ट्राई किया, कोई स्टूडेंट ही नहीं आया, तो हमें बहुत बुरा लगता है अंदर से। मैं ऐसा सोचता था कि मैंने कितना प्रयास किया, मैंने कितना प्रयास किया, जबकि बाद में मुझे पता चला कि मैंने कोई प्रयास नहीं किया, क्योंकि लोग भगवान को देख के आ रहे हैं, भगवान के शुद्ध भक्तों को देख के आते हैं या श्रील प्रभुपाद को देख कर आ रहे हैं। लेकिन मुझे दुख क्यों हो रहा है? क्योंकि मैं ऐसा सोच रहा हूँ मैंने कारण आ रहे हैं। तो मुझे एक भक्त ने बताया कि प्रभु आप इसलिए ऐसा सोच रहे हो क्योंकि आपको लगता है कि आपने, आप अपना फेम बढ़ाने के लिए उनको लाना चाहते थे। तो इस तरह से अगर कभी आपके मन में ऐसा आता है तो आप ऐसा सोच लेना कि शायद मैं अपने आप, मैं खुद प्रयास कर रहा हूँ, मतलब ये पूरा एंडेवर मेरा है। जबकि अगर आप ऐसा सोचोगे कि नहीं मैंने प्रयास किया भगवान के लिए बट अनफॉर्चुनेटली नहीं हो पाया, बट नेक्स्ट टाइम मैं और अच्छे से प्रयास करूंगा, सो दैट भगवान फिर कृपा करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा भक्त कनेक्ट होंगे। और इसी तरह फिर कोरोना आया, उसके बाद फिर मैं घर आया और फिर घर आने के बाद फिर जो है मेरी चैंटिंग बहुत ज़्यादा वीक हो गई। अ, उसके बाद बुक रीडिंग नहीं कर पाता था मैं। His grace प्रेमांज प्रेम चैतन्य प्रभु ने मुझे कनेक्ट करके रखा था, तो मैं श्री भक्ति चारु स्वामी महाराज जी के लेक्चर सुनता था। तो उससे मैं धीरे धीरे कनेक्ट था, लेकिन उतना ज़्यादा मैं अच्छे से क्वालिटी चैंटिंग नहीं कर पाता था और ना ही मतलब बुक रीडिंग कर पाता था। तो ऐसे होता गया। और जो सबसे मेन जो पॉइंट होता है, कभी कभी हमें महाप्रभु पे वो फेथ नहीं आता है कि चैतन्य महाप्रभु भगवान है या नहीं है, ऐसा हमारे दिमाग में चलते रहता है बहुत सारा। तो उसके बाद जब मैं बेस आया, यानी कि मैं फाइनल ईयर में था, तब मैंने धीरे मतलब धीरे धीरे शुरुआत की बुक रीडिंग करने की, उसको रेगुलर रखने का प्रयास किया और मैं अपने कुछ फ्रेंड से भी बात करते रहता था। तो जब मैंने बुक रीडिंग शुरू किया, जब कंसिस्टेंटली मैं अगर बुक रीडिंग कर रहा था, तब मैंने देखा कि yes I am getting something and I am realizing day by day कि यस श्रील प्रभुपाद ने क्या कहा है और उनकी टीचिंग्स को हम कैसे अपनी लाइफ में उतार सकते हैं। तो उससे क्या हुआ कि मैंने जो जिस तरह से मैं बेस के बारे में सोचता था कि मुझे यहाँ पे कुछ समय निकालने के बाद बस चले जाना है, वो जो मेरा एक इंटेंशन था वो इंटेंशन मतलब हट गया और मैं ये सोचने लगा कि मैं कितना ज़्यादा से ज़्यादा कंट्रीब्यूट कर सकता हूँ जगन्नाथपुरी बेस के लिए, या मतलब जो भी मुझे पर्टिकुलर सेवा मिली मैं उसमें कितना कंट्रीब्यूट कर सकता हूँ। तो ये कंट्रीब्यूशन का जो कॉन्सेप्ट है ये मैंने एक लेक्चर में सुना था, गौरांग प्रभु के लेक्चर में, कि वो यही बताते हैं, एक उनका लेक्चर है सेवा भाव का रहस्य, उसमें ये आता है कि मतलब हमारा कंट्रीब्यूशन कितना है, हम अगर वो देखेंगे या हम अपना कंट्रीब्यूशन करेंगे तो हम हमेशा कनेक्ट रहेंगे, भक्तों से कनेक्ट रहेंगे और भगवान से कनेक्ट रहेंगे। इवन बट हम कंट्रीब्यूट नहीं कर पाते, जैसे मैं कोरोना में कंट्रीब्यूट नहीं कर पाया था तो मैं भक्तों से दूर होते चला गया था, मैं बुक रीडिंग नहीं कर पाता था, तो मैं भगवान से कनेक्ट नहीं हो पाता था, भक्तों से कनेक्ट नहीं हो पाता था। So the main thing is contribution is necessary for advancing, for advancement. And इस तरह मैं फिर बेस में रहा। uh, उसके बाद uh, uh, जब मैं सेकेंड ईयर में था, थर्ड ईयर में था, तब हम लोग उज्जैन जाते थे। तो जब उज्जैन जाते थे तो वहाँ पे डीटीज के प्रति बहुत आकर्षण आने लगा धीरे धीरे। पहले तो डीटीज को हम मूर्ति समझते थे कि चलो आओ प्रणाम करो और चले जाओ, इस तरह से। बट जब हम iskcon मंदिर में गए, उज्जैन में गए, तब मैंने देखा कि ये क्या है, मतलब कि हम साक्षात मतलब राधा मदन मोहन खड़े, ऐसा लगता था। तो धीरे धीरे जो कॉन्सेप्ट पता चलने लगा कि हमें भगवान को कैसे देखना चाहिए, कि भगवान की सुंदरता को देखना चाहिए, भगवान का, का कैसा श्रृंगार है वो हमें देखना चाहिए। और धीरे धीरे फिर हम लोग डिवोटीज से कनेक्ट होते गए। वहाँ पे जो उज्जैन मंदिर के जो ब्रह्मचारी डिवोटीज थे उनकी क्लासेस हम करते थे, हमारे कुछ कैंप्स होते थे। तो धीरे धीरे रियलाइजेशन आने लगा कि this Krishna consciousness must important, ये हमारी आदत होना चाहिए। ये फिर धीरे धीरे पता चलने लगा।
जिससे कि हम, हमारी जो डेली लाइफ की जो प्रॉब्लम्स हैं वो हमें पता चलने लगे कि ये प्रॉब्लम्स कुछ नहीं है। कभी कभी हम अपनी प्रॉब्लम्स इतने परेशान हैं कि हमें लगता है कि हाँ, तो हम उसी में उलझ जाते हैं। तो हमें ये देखना है कि हमारी प्रॉब्लम्स जो है उससे बड़ा है जो krishna कॉन्शियसनेस का जो टीचिंग्स है, इसका जो प्रोसेस है। और हमें ट्राई करना चाहिए कि हम जहाँ भी हो इसे फॉलो कर सकें। और जैसे मैं जब बेस में आया था तो ऐसा होता है जैसे हमारे सीनियर्स जब बेस छोड़ के जाते हैं तो हमें लगता है कि बेस में तो कुछ नहीं बचा है, सब तो अभी सारे सीनियर्स जा चुके हैं, अब हमारा क्या होगा, सारे सीनियर्स जा चुके हैं तो हम भी जा हम भी जाते हैं फिर। तो इस तरह से हम लोग सोचते थे। जब हमारे एक सीनियर थे प्रबल प्रभु, जब वो छोड़ के गए थे तो हमारे दिमाग में ऐसा आता था कि हमें भी छोड़ के, हम भी तो चलो ठीक है, जैसा चल रहा है चलने देते, कोई सीनियर नहीं है गाइड करने के लिए, इस तरह से। तो ऐसा होने लगा। बट धीरे धीरे मतलब हमें समझने लगा, जैसे मैंने आपको बताया कि बुक्स आर द बेसिस, क्योंकि हम बात करते हैं जब भी कोई डिवोटीज बात करते हैं कि प्रीचिंग करना है, प्रीचिंग करना है, बट उससे पहले एक कॉन्सेप्ट आता है कि प्यूरिटी इज द फोर्स. जब तक आपके अंदर प्यूरिटी नहीं है आप तब तक प्रीचिंग नहीं कर सकते, तब तक आप आ, आ, कोई भी चीज़ को भगवान को यूटिलाइज करने की दृष्टि से नहीं देख सकते। यूटिलिटी इज द प्रिंसिपल. जैसे मान लीजिए हमारे बेस में माइक है तो वो किसके लिए, भगवान के लिए, भगवान की सेवा के लिए है। तो ये जो मनोभावना ये तब आएगी जब हम बुक्स पढ़ेंगे पहले, नहीं तो हम ये मनोभावना भी नहीं समझ पाएंगे कि जो माइक है वो भगवान के लिए है। जो हम जो भी हम क्लीनिंग करते हैं, कभी कभी हमें क्लीनिंग करना अच्छा नहीं लगता, कभी हमें रोटी चपाती सेकना अच्छा नहीं लगता। तो अगर ये मनोभावना आ रहा है तो फिर आप ये मतलब हमारे अंदर आया नहीं कि हम अभी तक फिर फर्स्ट स्टेज में ही नहीं आ चुके हैं। और अगर हम हमें आना चाह और हमें आना चाहिए ये सब चीज़ों के लिए, तो उसके लिए हमें बुक्स पहले पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि आफ्टर ऑल सब लोग प्रीचिंग करना चाहते हैं, सबके अंदर जो रहता है एक रहता है कि हाँ हम प्रीच करना चाहते हैं। तो उसके लिए ऐसा है कि सबसे पहला जो है कि बुक्स आर द बेसिस. आप प्रभुपाद की बुक्स पढ़ना शुरू कर सकते हैं। तो जब मैंने बुक्स पढ़ना शुरू किया तो धीरे धीरे मुझे पता चलने लगा कि मुझे क्यों कंट्रीब्यूट करना चाहिए बेस केस में। तो अब जब बुक्स पढ़ोगे तो उसमें भगवान बताते हैं लीडरशिप प्रिंसिपल्स, जैसे बहुत सारे श्लोक है कि जो मुझे बहुत सारे श्लोक ऐसे ऐसे श्लोक श्लोकास थे जो पहले मैं पढ़ता था लेकिन मुझे पता नहीं चलता था कि इससे मुझे क्या बेनिफिट होने वाला है। But as a ISKCON devotees मुझे मतलब मैंने his grace Dharmendra Krishna ji की क्लासेस सुनी तो उससे जिस तरह से प्रभु जी एक्सप्लेन करते थे तो मतलब मैंने देखा कि मैं बाहर चले जाऊं किसी और संस्था में, क्योंकि इससे पहले मैं बहुत सारी संस्थाओं से कनेक्टेड था। आपने ब्रह्मा कुमारी का नाम सुना होगा, एक स्वाध्याय परिवार महाराष्ट्र में बहुत फेमस है गीता के प्रचार के लिए, मैं उससे कनेक्टेड हुआ था।
मैं स्वामीनारायण, एज ए मैं गुजराती हूँ तो स्वामीनारायण से तो मैं कनेक्टेड था ही पहले। तो बहुत सारे क्वेश्चन थे, मैं क्वेश्चन पूछता था, आ, क्योंकि जो हमें सेल्फ रियलाइजेशन चाहिए उसके लिए हमें ऐसा है कि प्रभुपाद तीन बातें बताते हैं। Visit the guru, second enquire about self realization, enquire your questions और क्यूरियोसिटी आप करिए गुरु से, उसके बाद आप उनको असिस्ट करिए, असिस्ट करिए, उनको हेल्प करिए, तो आप आगे बढ़ सकते हैं। तो हेल्प करने का मतलब ऐसा हुआ कि जैसे in visit the guru, visit the guru का मतलब आप जेपी बेस आ जाइए। सेकंड पॉइंट था कि इंक्वायरी आपको करना है, इंक्वायरी करना है, क्योंकि आप इंक्वायरी नहीं करेंगे तब तक आपको गुरु के प्रति फेथ नहीं आएगा। तो आप इंक्वायरी करिए। इंक्वायरी मीन्स कि आप पूछिए ऑथेंटिक है कि नहीं है, आप ट्राई करिए कि अच्छे से आप बुक्स को पढ़िए, बुक्स को पढ़ के ही आप ऑथेंटिसिटी निकाल सकते हैं। जैसे फोर प्लस फोर एट होता है, अगर आपको पता करना है कि ये ऑथेंटिक है या नहीं, तो मार्केट में तो कोई भी टीचर बोल सकता है फोर प्लस फोर टेन होता है, फोर प्लस फोर ट्वेल्व होता है, सबकी बुक्स, तो सबकी बुक्स में कई रेफरेंस भी दिया रहता है कि हाँ इसके अनुसार यहाँ पे ये है। तो वैसे ही अगर आपको पता करना है कि कैसे जो श्रील प्रभुपाद की बुक्स है वो ऑथेंटिक है, कैसे iskcon जो है वो एक ऑथेंटिक है, तो आप उसको उसको आपको पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि श्रील प्रभुपाद ने बहुत अच्छे सुंदर तरीके से दिया हुआ है कि ये जो पर्टिकुलर जो श्लोक है वो यहाँ से लिया गया है, ये पर्टिकुलर जो श्लोक है वो श्वेताश्वतर उपनिषद से लिया गया है, कठोपनिषद से लिया गया है। तो इस तरह का जब आप रेफरेंस देखोगे, आप जब इंक्वायरी करोगे, तब आपको गुरु के प्रति फेथ आएगा, तब आप गुरु को असिस्ट कर पाओगे बेस को आगे बढ़ाने में, प्रचार करने में, खुद के डेवलपमेंट में। तो ये तीन चीजें प्रभुपाद बताते हैं। First, visit the guru, second, enquire, please take inquiry, ठीक है, third, assist the guru for your self realization and for other self realization. तो ये तीन चीजें प्रभुपाद बताते हैं। और उसके पश्चात फिर हम भी ऐसा सोचने लगे कि डिवोटीज नहीं है तो हम क्या करेंगे, लेकिन भगवान बताते हैं यद यद आचरति श्रेष्ठ तत्तत्तेव तरो जना, कि जैसे जैसे एक लीडर फॉलो करता है, as the leader does the follower follows. तो मतलब अगर जैसे लीडर करेगा वैसे ही फॉलोवर करेगा। तो हमें अपने से देखना है कि यस, अगर मुझे कंट्रीब्यूट करना है, अगर मैं कंट्रीब्यूट करूंगा तो मैं खुश रह सकता हूँ और मैं आगे बढ़ूंगा लाइफ में। तो अगर मैं कंट्रीब्यूट करना चाहता हूँ तो मैं एज अ इनिशिएटिव लेता हूँ कि यस, बेस में जो मॉर्निंग प्रोग्राम का जो सारा जो इनिशिएटिव मैं लेता हूँ, मैं सबको उठाऊंगा इस तरह से, क्योंकि हमें इस तरह से देखना चाहिए। क्योंकि अगर हम, हमें समय हो गया है, जैसे हम visit the guru JP base में आ गए, फर्स्ट तो हमने पार कर दिया, सेकंड है कि इंक्वायरी, तो आप ट्राई करिए ज़्यादा से ज़्यादा इंक्वायरी करने की कोशिश करिए। इंक्वायरी मीन्स कंट्रीब्यूशन या path towards contribution you can say, कि आप कंट्रीब्यूट करने के लिए आप उस राह पे चल पड़े हैं। तो आप बुक्स पढ़िए तो आपको अच्छे से इंक्वायरी होगी। उसके बाद आप असिस्ट करिए। असिस्ट का मतलब ये होता है कि आप बेस की जो एक्टिविटीज उसमें बहुत ही इंथुसियास्टिकली भाग लीजिए कि गुरु को असिस्ट करना है हमें, कैसे हम जो बेस है उसको आगे बढ़ा सकते हैं अलग अलग डिवोटीज को जोड़ के। अलग अलग डिवोटीज को जोड़ने से पहले हमें ट्राई करना है कि हम अगर रोगी हैं तो पहले हमें ठीक होना है, नहीं तो अगर हम किसी और रोगी को लाते हैं तो वो तो ठीक हो जाएंगे बट हम तो बीमारी रहेंगे। तो इस तरह से हमें सोचना है। तो ट्राई हमें करना है कि आ, क्योंकि मैक्सिमम लोग जो है वो आगे अच्छा जॉब पाना चाहते हैं, इस तरह से करना चाहते हैं। तो अगर हम अच्छे अगर लीडर बनना चाहते हैं आगे जाके, इवन इन krishna कॉन्शियसनेस हमें लीडर की बहुत ज़रूरत है प्रचार के लिए, युवा प्रीचिंग के लिए लीडर्स की आवश्यकता है। तो हम मतलब ट्राई करना है कि हम एज अ लीडर जो है वो अपना कंट्रीब्यूशन करें ज़्यादा से ज़्यादा। तो इस तरह से मेरी krishna कॉन्शियस जर्नी रही है और अभी भी मैं डिवोटीज से कनेक्टेड हूँ। स्पेशली मैं इस ग्रेस धर्मेंद्र krishna प्रभु जी और प्रेमांजन krishna प्रभु जी से बहुत इंस्पायर्ड हूँ और मतलब आ, मैं देखता हूँ कि प्रभु जी मतलब बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, उतना मैं कंट्रीब्यूट नहीं कर पा रहा हूँ। बट मैंने ये देखा आ, कि अगर हम थोड़ा सा भी कंट्रीब्यूट करते हैं अगर आ, भगवान के लिए एज अ सर्विस कुछ भी हम कंट्रीब्यूट करते हैं तो हमें जो है krishna कॉन्शियसनेस में टेस्ट आने लगेगा। एंड uh, वैसे ही प्रभु जी ने मुझे कनेक्ट करके रखा है कि हम लोग एक बुक रीडिंग शुरू किया है तो वो चल रहा है। तो उसका जो श्रेय है वो मतलब जो श्री प्रभुपाद के जो शिष्य के शिष्य के शिष्य या जो शिष्य परंपरा उन्हीं को जाएगा कि उन्होंने हमें एक पकड़ के रखा है, हमें बार बार रिमाइंड करा रहे हैं। तो हमारा जो एक वो होना चाहिए, जो ग्रेटिट्यूड एक होना चाहिए कि हम भी उन्हें असिस्ट करें कि हम कैसे आगे मतलब श्रील प्रभुपाद के मिशन को आगे बढ़ा सकते हैं। क्योंकि जब आप इंक्वायरी करोगे तो आपको पता चल जाएगा कि ये श्रील प्रभुपाद का मिशन आगे बढ़ना बहुत ज़रूरी है, ये hare krishna आंदोलन। तो ऐसे ही हमें कंट्रीब्यूट करना है और इसी तरह हम डिवोटीज से कनेक्ट होंगे तो हम बहुत खुश रहेंगे। इवन मैं देखूंगा कि इवन जो मेरे बाहर के फ्रेंड्स हैं, मेरे रिलेटिव्स हैं, लिटरली मुझसे उनसे मुझे आज दुख मिल रहा है। लिटरली पहले मुझे उनसे कुछ एक परसेंट दो परसेंट सुख मिल जाया करता था, बातचीत हो जाया करती थी, बट लिटरली वो तब तक होता है जब तक आप कुछ कर नहीं रहते हो। पर जो मेटेरियल वर्ल्ड में जो हमारे जो आपसी रिश्तेदार हैं वो वेट करते हैं कि कब आप उस मटेरियल वर्ल्ड में काम करने के लिए उतरते हो और कब वो आपका एक्सप्लोइटेशन करें। बट डिवोटीज जो है उनकी मंशा ऐसी कभी नहीं होती है कि वो आपका एक्सप्लोइटेशन करे, वो हमेशा आपको सपोर्ट करते हैं। इसके लिए मेरा ये सबसे अच्छा रियलाइजेशन रहा है कि आप डिवोटी का एसोसिएशन लीजिए जितना ज़्यादा हो सके। और सेकंड कि बेस का जो हमें एटमॉस्फेयर मिला है, जैसे मैं अभी भी सोचता हूँ कि कैसे वापस बेस का एटमॉस्फेयर मिले, क्योंकि विदाउट बेस आप नहीं कर सकते चैंटिंग क्वालिटी। इवन आप सिक्सटीन राउंड भी करते हैं तो आपका जो सोलह माला है वो रात के दस, ग्यारह, बारह बजे तक होगा डेफिनेटली। इवन फॉर मी मैं ये मेरे लिए बहुत टफ होता है कि मैं नहीं कर पाता हूँ चैंटिंग टाइम पे, जबकि जो एक वर्किंग प्रोफेशनल और एक एज अ स्टूडेंट को मॉर्निंग में या इवनिंग में जैसे भी आपका शेड्यूल है, कम से कम सुबह बारह बजे से पहले बारह माला हो जाना चाहिए, तो उसे क्वालिटी चैंटिंग में हम एक प्रकार से वो कर सकते हैं। तो अगर आप आ, क्योंकि बेस में रह के ये पॉसिबल होता है। जैसे मैं अभी जन्माष्टमी पे आने के लिए बहुत वो कर रहा था, क्योंकि कुछ मैं डिवोटी से कनेक्टेड था, तो डिवोटीज ने मुझे कहा कि प्रभु कम से कम जन्माष्टमी के दिन हम क्वालिटी चैंटिंग कर सकते हैं मंदिर में आके, हम बेस में आके नहीं कर सकते माला अच्छे से। तो मैं आ, वो मेरा ध्येय था कि मैं कुछ भी करके कम से कम मैं भगवान, जिस दिन भगवान अवतरित हुए इस भौतिक जगत में, मैं उस दिन अच्छे से क्वालिटी चैंटिंग कर पाऊँ, इसके लिए मैं मंदिर आ गया था। तो इस तरह से आप ट्राई करिए कि आप लोगों को जितना मौका मिल रहा है बेस में रहने का, तो आप उतना उसका बेनिफिट लीजिए। छुट्टियां अगर लग जाती है तो मत जाइए आप घर, क्योंकि जब आपका जॉब लग जाएगा जैसे मेरा है, तो मेरे पास छुट्टियां ही छुट्टियां हैं अभी, बट ऐसी जो वो है स्थिति की मतलब नहीं हो पा रहा है मतलब अच्छे से भक्ति, और घर पे नहीं, घर से नहीं आप, घर से आ नहीं पा रहे हैं, तो बहुत ज़्यादा एक एंडेवर करना पड़ रहा है। तो हमें इस तरह से फ़ायदा लेना है। अगर हमें अपॉर्चुनिटी मिले कि हम घर पे अच्छा कर, अगर हम बेस में हमें अपॉर्चुनिटी मिली है कि चार ही साल हम रहने वाले हैं, आगे हमें पता नहीं है कि हम कहाँ रहने वाले, कैसे रहने वाले हैं, तो हमें ट्राई करना है कि हम बेस में भक्ति अच्छे से करें, सो that जब हम बेस को जब छोड़ेंगे ना, तो वो जो असिस्टिंग वाला जो कॉन्सेप्ट है कि हमें असिस्ट करना है अनटिल एंड अनलेस, तो वो जो आपका एक कॉन्शियसनेस है वो बना रहेगा कि हमें श्रील प्रभुपाद के मिशन में असिस्ट करना है। So thank you so much devotees for giving your precious time. Thank you so much. Dharmendra Krishna Prabhu ji, Prem Chaitanya Prabhu ji, Prem.